Hello students, I am doctor Vinod Kamble. हम लोग T Y B com semester six का जो एच आर एम सब्जेक्ट है उसका सेकेंड मॉड्यूल हमने स्टार्ट किया था, जिसमें हमने पहला टॉपिक परफॉर्मेंस अप्रेजल के बारे में देखा। इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम लोग ट्रेनिंग का मीनिंग और ट्रेनिंग के अलग-अलग मेथड जो है उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग ट्रेनिंग का मीनिंग देखते हैं। नाउ ट्रेनिंग जो होता है वो एक प्लान प्रोग्राम होता है। प्लान प्रोग्राम का मतलब क्या होता है? ट्रेनिंग के अंदर सब कुछ प्री प्लान किया रहता है। मतलब किसको ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी है, कौन से टाइप की ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी है, ट्रेनर कौन होंगे, ट्रेनिंग का टाइमिंग कितना होगा, ट्रेनिंग में क्या-क्या एक्टिविटीज होगी, एवरीथिंग इज प्री प्लान्ड। इसके लिए ट्रेनिंग को क्या बोला जाता है? प्लान प्रोग्राम। और ट्रेनिंग क्यों किया जाता है? तो यहाँ पे चार चीजों को इंप्रूव करने के लिए, एक तो एम्प्लॉय का नॉलेज, दूसरा एम्प्लॉय के स्किल्स, तीसरा एम्प्लॉय का एटीट्यूड और फोर्थ है एम्प्लॉय का सोशल बिहेवियर। मतलब ट्रेनिंग के थ्रू क्या किया जाता है कि एम्प्लॉय का नॉलेज जो होता है वो इंप्रूव किया जाता है। बिकॉज एम्प्लॉय जब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करते हैं तो उस ऑर्गेनाइजेशन में किस तरीके से काम होता है उसका नॉलेज जो होता है वो ट्रेनिंग के थ्रू उनको प्रोवाइड किया जाता है। प्लस उनको अलग-अलग चीजें सिखाई जाती है जिसके थ्रू उनके स्किल्स इंप्रूव होते हैं और वो अलग-अलग इक्विपमेंट को हैंडल कर पाते हैं। तो उनका स्किल डेवलपमेंट भी यहाँ पे ट्रेनिंग के थ्रू किया जाता है। एटीट्यूड, ना काफी बार क्या होता है कि एम्प्लॉय जब कोई काम ज्वाइन करते हैं तो उनका नेगेटिव एटीट्यूड होता है या न्यूट्रल एटीट्यूड होता है, लेकिन ट्रेनिंग के वजह से क्या होता है कि उनको काम सिखाया जाता है जिसकी वजह से उनका वो न्यूट्रल या नेगेटिव एटीट्यूड जो होता है पॉजिटिव में कन्वर्ट करने में हेल्प होता है। और सोशल बिहेवियर, सोशल बिहेवियर मतलब किस तरीके से टीम में काम करना है, कैसे लोगों से बिहेव करना है, ये सब ट्रेनिंग के अंदर सिखाया जाता है। सो ट्रेनिंग क्या है? एक प्लान प्रोग्राम है जो एम्प्लॉय का नॉलेज, स्किल, एटीट्यूड और सोशल बिहेवियर जो होता है वो इंप्रूव करने का काम करता है। और उसके वजह से क्या होता है कि ऑर्गेनाइजेशन का परफॉर्मेंस जो होता है वो इंप्रूव होने में हेल्प होता है। बिकॉज जितना एम्प्लॉयज को इफेक्टिव ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाएगा उतना वो अच्छे से काम करेंगे और ऑर्गेनाइजेशन की जो प्रोडक्टिविटी है या परफॉर्मेंस जो इंप्रूव होने में हेल्प होगा। सो, आप लोगों को ये जो डेफिनेशन है वो याद करना है, या फिर सिंपल टर्म्स में मैंने जैसे आपको मीनिंग बताया कि training is a plan program which helps to improve the knowledge, skill, attitude and social behaviour of the employee and therefore the organisation performance improves. ऐसे भी आप लोगों ने मीनिंग लिखा तो भी चलेगा। अभी आप लोगों ने जब भी हम लोग ट्रेनिंग के बारे में बोलते हैं तो सुना होगा कि ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट ऐसे साथ में हम लोग बोलते हैं, तो ऐसे लगता है कि ट्रेनिंग और डेवलपमेंट ये दोनों सेम टर्म है, लेकिन ऑब्जेक्टिव्स के लिए और नॉलेज पर्पस के लिए आपको याद रखना है ट्रेनिंग अलग कॉन्सेप्ट होता है, डेवलपमेंट अलग कॉन्सेप्ट होता है। ट्रेनिंग जो होता है वो शॉर्ट टर्म लर्निंग प्रोसेस होता है, मतलब ये शॉर्ट टर्म के लिए किया जाता है।
और यहाँ पे एम्प्लॉय जो होते हैं उनको टेक्निकल नॉलेज या उनका स्किल्स वगैरह जो होता है वो इंप्रूव किया जाता है। और बेसिकली ट्रेनिंग जो होता है वो हर एक लेवल के एम्प्लॉय को प्रोवाइड किया जाता है, टॉप लेवल हो, मिडल लेवल हो और लोअर लेवल हो। डेवलपमेंट जो होता है वो लॉन्ग टर्म होता है और बेसिकली डेवलपमेंट जो होता है वो मैनेजरियल पर्सोनल्स के लिए होता है, मतलब जो मैनेजरियल लेवल पे एम्प्लॉयज काम करते हैं उनके लिए डेवलपमेंट होता है। सो ट्रेनिंग शॉर्ट टर्म है, डेवलपमेंट लॉन्ग टर्म है। ट्रेनिंग जो होता है वो हर एक लेवल के एम्प्लॉय के लिए होता है और डेवलपमेंट जो होता है वो हायर लेवल के एम्प्लॉयज के लिए होता है। उनको यहाँ पे कुछ टास्क दिए जाते हैं जिसकी वजह से उनकी मैनेजरियल स्किल जो है वो इंप्रूव हो सकती है, ताकि फ्यूचर में उनको मैनेजरियल लेवल पे प्रमोट कर पाए। इसके लिए उनको डेवलपमेंट किया जाता है। सो, ये आप लोगों को बेसिक डिफरेंस ट्रेनिंग और डेवलपमेंट का पता होना चाहिए, क्योंकि काफी बार ट्रेनिंग और डेवलपमेंट एक साथ बोलने की वजह से स्टूडेंट्स को यहाँ पे कंफ्यूजन होता है कि दोनों एक ही टर्म है, लेकिन दोनों के अंदर थोड़ा बहुत डिफरेंस है, वो आपको अभी पता चल गया होगा। अभी हम लोग मेन क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं जो है Methods of training. Now training के जो Methods है उनको दो पार्ट्स में डिवाइड किया है। सबसे पहले है on the job training method और बाद में फिर हम लोग देखेंगे off the job training method. Now on the job training method का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे जब एम्प्लॉय जॉब कर रहे हैं या काम कर रहे हैं उसी समय उनको काम के साथ साथ ट्रेनिंग दिया जाता है, इसके लिए इसको ऑन the job बोला जाता है। और ऑफ the job में क्या होता है कि एम्प्लॉय को जॉब से दूर लेके जाते हैं और सिखाते हैं और फिर बाद में उनको जॉब पे प्लेस किया जाता है, इसके लिए उसको ऑफ the job बोला जाता है। तो सबसे पहले हम लोग ऑन the job training के कौन से कौन से Methods है जहां पे जॉब के साथ साथ एम्प्लॉय को ट्रेन किया जाता है, वो Methods हम लोग देखते हैं। सबसे पहले है job rotation. Now job rotation, rotation का मतलब क्या होता है? घूमना। सो यहाँ पे एम्प्लॉयज को क्या किया जाता है, एक जॉब से दूसरे जॉब पे, दूसरे जॉब से तीसरे जॉब पे घुमाया जाता है। मतलब कुछ दिनों के लिए एम्प्लॉय एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में काम करता है, फिर बाद में उसको दूसरे डिपार्टमेंट में प्लेस किया जाता है, फिर तीसरे डिपार्टमेंट में प्लेस किया जाता है। इससे क्या होता है कि एम्प्लॉय को सारे डिपार्टमेंट में किस तरीके से काम होता है उसका नॉलेज आ जाता है। अभी बेसिकली जॉब रोटेशन जो होता है बैंक में आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा कि बैंक में जब भी आप लोग जाते हो तो आप लोग देखते हो कैशियर कुछ महीने के बाद में चेंज हो जाते हैं, या पासबुक एंट्री के लिए जो भी एडमिन स्टाफ वगैरह होता है वो कुछ दिनों के बाद में चेंज हो जाते हैं। लोन डिपार्टमेंट में भी आप लोग देखोगे तो वहां के एम्प्लॉय जो होते हैं कुछ दिनों के बाद में चेंज होते हैं, क्योंकि बैंक्स में क्या होता है रोटेशन होते रहता है। मतलब कैशियर अगर सपोज आज हमने अपॉइंट किया एक पर्टिकुलर पर्सन को, तो चार महीने के बाद में उसको चेंज करके दूसरा कोई पर्सन होगा जिसको कैशियर का काम दिया जाएगा, और ये जो कैशियर पहले था उसको दूसरे किसी डिपार्टमेंट में प्लेस किया जाएगा। इससे क्या होगा कि हर एक एम्प्लॉय को ऑर्गेनाइजेशन का हर एक काम जो है समझ में आएगा। सो जॉब रोटेशन की वजह से भी क्या होता है कि एम्प्लॉय अलग-अलग काम को सीख पाते हैं, तो ये भी एक ट्रेनिंग का मेथड है।
Then second one is plan progression. अभी प्लान प्रोग्रेशन जो होता है जॉब रोटेशन के जैसा ही होता है, सिर्फ यहाँ पे एक फर्क होता है कि जॉब रोटेशन में कैसा होता है कि एम्प्लॉय को जब एक जॉब से दूसरे जॉब पे प्लेस किया जाता है तो उनका पे और पोजीशन जो होता है वो ऑलमोस्ट सेम ही रहता है। मतलब ना उनका पोजीशन बढ़ता है, स्टेटस बढ़ता है, ना उनका सैलरी में कुछ फर्क पड़ता है। और ज्यादातर जॉब रोटेशन जो होता है लोअर लेवल के जॉब्स के लिए किया जाता है। प्लान प्रोग्रेशन में कैसे होता है कि एम्प्लॉय को जब एक जॉब से दूसरे जॉब पे प्लेस किया जाता है तो वहाँ पे उनका पे और पोजीशन दोनों भी इंप्रूव होता है। मतलब उनका स्टेटस भी बढ़ जाता है प्लस उनका सैलरी भी बढ़ जाता है। और प्लान प्रोग्रेशन जो होता है वो ज्यादातर हायर लेवल पे किया जाता है। सो, आपको याद रखना है कि दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। जॉब रोटेशन में जब एम्प्लॉय को एक जॉब से दूसरे जॉब पे मूव किया जाता है या शिफ्ट किया जाता है तो उनका सैलरी और पोजीशन सेम ही रहता है और ये ज्यादातर जॉब रोटेशन लोअर लेवल के जॉब्स के लिए यूज किया जाता है। प्लान प्रोग्रेशन में भी एम्प्लॉय को एक जॉब से दूसरे जॉब पे शिफ्ट किया जाता है, लेकिन जब एम्प्लॉय को शिफ्ट किया जाता है तो उनका पे, पोजीशन, रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है वो बढ़ जाती है और ज्यादातर क्या होता है ये हायर लेवल पे किया जाता है। Then third one is coaching and counselling. Coaching and counselling का डिफरेंस हम लोग को पता होना चाहिए because काफी बार ये वर्ड्स हम लोग सुनते हैं। सबसे पहले कोचिंग क्या होता है? सो, कोचिंग में क्या होता है कि आपका एक कोच जो होता है जिसको सीनियर बोल सकते हो आप लोग, वो कोच क्या करते हैं, एक्टिव रोल प्ले करते हैं आपको ट्रेन करने में। मतलब वो आप लोगों को एक प्रॉब्लम देंगे या कोई भी चैलेंजिंग टास्क देंगे और उस टास्क को कंप्लीट करने में वो आपको एडवाइस और असिस्ट भी करेंगे, मतलब पूरी तरीके से आपकी हेल्प करेंगे कि आप वो चैलेंजिंग टास्क को कंप्लीट करो। और उससे फिर क्या होता है, आप लोग सीखते हो because आप वो चैलेंजिंग टास्क को कंप्लीट कर रहे हो। आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो कोच क्या कर रहे हैं, आपको हेल्प कर रहे हैं। सो कोच जो होते हैं वो एक्टिव होते हैं, मतलब वो आपके साथ जो है वो टास्क को कंप्लीट करने का काम कर रहे हैं और वो थ्रू आउट द ट्रेनिंग आपके साथ में है, जहाँ पे भी आप लोगों को कोच की जरूरत पड़ेगी वो आप लोगों को हेल्प करते हैं। सो कोच एक्टिव होते हैं। काउंसलिंग थोड़ा सा अपोजिट होता है। काउंसलिंग में क्या होता है कि जो भी सुपीरियर होता है या जो भी सीनियर होता है वो क्या करता है, चैलेंजिंग टास्क देता है और एम्प्लॉय को वो टास्क को कंप्लीट करना होता है। अगर कहीं पे एडवाइस की जरूरत पड़ी तो थोड़ा बहुत एडवाइस जो होते हैं काउंसलर्स करते हैं। इसके लिए काउंसलिंग को क्या बोला जाता है, पैसिव, कि यहाँ पे पैसिव तरीके से एम्प्लॉय को ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाता है। सो देखो काउंसलिंग और कोचिंग दोनों में भी क्या हो रहा है, एम्प्लॉय को ट्रेन किया जा रहा है, मतलब उनको चैलेंजिंग टास्क दिया जा रहा है। सिर्फ फर्क इतना ही है कि कोचिंग में जो भी आपका ट्रेनर है या जो भी आपके सुपीरियर है वो आपको क्या कर रहे हैं, पूरी तरीके से असिस्ट और एडवाइस कर रहे हैं काम को कंप्लीट करने में, उससे आप काम को सीखते हो। और काउंसलिंग में क्या है कि जो भी सुपीरियर है वो आपको चैलेंजिंग टास्क दे रहे हैं, लेकिन आपको वो काम को खुद को हैंडल करना है, तो उससे आप सीखते हो। तो कोचिंग और काउंसलिंग ये भी एक ट्रेनिंग का तरीका है।
Then next one is under studies. Now under studies ये शब्द को अगर आप लोग डिवाइड करोगे तो अंडर और स्टडीज ऐसे दो शब्द बन रहे हैं। सो, यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक सीनियर होते हैं जो काफी एक्सपीरियंस्ड होते हैं, उनके अंडर एक जूनियर को प्लेस किया जाता है और सीनियर जिस तरीके से काम करते हैं उसको जूनियर क्या करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं। जैसे कि वो मीटिंग कैसे अटेंड करते हैं, मीटिंग में कैसे वो किसी भी इशू को रेज करते हैं, वो लोग किसी भी चीज के बारे में डिसीजन कैसे लेते हैं, या डे टू डे प्रॉब्लम्स को सीनियर कैसे सॉल्व करते हैं, ये सब ऑब्जर्व करके जूनियर क्या करते हैं, सीखते हैं। अब ऐसा क्यों किया जाता है, तो जो भी सीनियर है वो शायद तक कुछ सालों के बाद में रिटायर्ड होने वाले हैं, या उनका कहीं और ट्रांसफर होने वाला है, या फिर उनका प्रमोशन होने वाला है, और उसके वजह से यहाँ पे क्या किया जाता है, सीनियर जो होता है उसके अंडर जूनियर को प्लेस किया जाता है। जूनियर सीनियर से सारा काम सीख लेगा और जब सीनियर रिटायर्ड हो जाएँगे, ट्रांसफर हो जाएँगे या प्रमोट हो जाएँगे तो जूनियर उनकी जगह ले सकते हैं। सो अंडर स्टडीज में आपको याद रखना है, सीनियर के अंडर जो भी जूनियर्स होते हैं उनको ट्रेनिंग दिया जाता है, वो सीनियर के साथ काम कर करके उनका काम जो है सीख जाते हैं। Then next one is junior board. Now junior board, board का मतलब क्या होता है, कमिटी या फिर ग्रुप आप लोग बोल सकते हो। सो जूनियर बोर्ड में क्या होता है, कुछ जूनियर लेवल के मैनेजर्स होते हैं, उनको इकट्ठा लाया जाता है, फिर बाद में उनको एक प्रॉब्लम दिया जाता है, वो लोग वो प्रॉब्लम को स्टडी करते हैं, एनालाइज करते हैं और वो प्रॉब्लम के रीजन फाइंड आउट करते हैं और रिकमेंडेशन फाइंड आउट करते हैं, मतलब सॉल्यूशन फाइंड आउट करते हैं कि इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। और वो जो सॉल्यूशन है वो या फिर वो जो रिकमेंडेशन है वो टॉप लेवल मैनेजर को कम्युनिकेट किया जाता है। तो यहाँ पे जूनियर बोर्ड जो है उन्होंने क्या किया, प्रॉब्लम को स्टडी किया, इवेल्युएट किया, उसके ऊपर सॉल्यूशन निकाला। तो इससे क्या हो रहा है कि वो ट्रेन हो रहे हैं, वो लोग सीख रहे हैं। सो जूनियर बोर्ड भी एक तरीके का क्या है, ट्रेनिंग का मेथड है। Then apprenticeship. Apprenticeship का मतलब क्या होता है कि जो भी फ्रेश ग्रेजुएट्स होते हैं जिनको एक्सपीरियंस नहीं है, तो वो लोग क्या करते हैं, कोई ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करते हैं जहाँ पे उन लोगों को थोड़े बहुत स्टाइपेंड के साथ काम को सिखाया जाता है, जहाँ पे उनको थियोरेटिकल नॉलेज, प्रैक्टिकल नॉलेज दोनों भी दिया जाता है। जैसे कि सपोज एक पर्टिकुलर स्टूडेंट है जिसने इंजीनियरिंग कंप्लीट किया है, अभी उसको थोड़ा सा नॉलेज पर्पज के लिए एक पर्टिकुलर कंपनी वो ज्वाइन करेंगे और वो कंपनी उनको स्टाइपेंड देते रहेंगे, मतलब कुछ थोड़ा बहुत अमाउंट उनको पे करेंगे, और वो एम्प्लॉय क्या करेगा, वहाँ पे काम को सीखेगा। सो अप्रेंटिसशिप मतलब सीखने वाला एम्प्लॉय जिसने अभी फ्रेश ग्रेजुएट हुआ है, उसको काम का नॉलेज नहीं है, मतलब प्रैक्टिकल काम कैसे होता है वो पता नहीं है, तो उस केस में उसको वो काम सिखाया जाता है, तो उसको अप्रेंटिसशिप बोलते हैं। सो, जो भी फ्रेश ग्रेजुएट्स है उनको ट्रेनिंग देने का एक अप्रेंटिसशिप जो है एक तरीका है।
उसके बाद में इंटर्नशिप, आप लोगों ने इंटर्नशिप काफी सुना होगा, जैसे सीए वगैरह होता है, एमबीए वगैरह होता है, ये सारे कोर्सेज में इंटर्नशिप होता है। इंटर्नशिप का मतलब क्या होता है, जब आपका वो कोर्स चालू रहता है तभी आपको एक प्रैक्टिकल नॉलेज के लिए किसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करना होता है और आपको वहाँ पे काम करना होता है। जैसे कि सीए कोर्स के अंदर आपने देखा होगा कि किसी भी प्रैक्टिसिंग सीए के अंडर वो जो सीए के स्टूडेंट्स होते हैं उनको काम करना पड़ता है और उसका सर्टिफिकेट जो होता है वो उनको ऑब्टेन करना होता है, वो सर्टिफिकेट फिर उनको सबमिट करना पड़ता है, तब जाके उनको उनका डिग्री मिलता है। तो इंटर्नशिप जो होता है ये भी एक ट्रेनिंग का तरीका होता है। यहाँ पे आप लोग कोई भी कोर्स कर रहे हो और वो कोर्स का एक पार्ट यहाँ पे इंटर्नशिप के तौर पे रखा जाता है। सो इंटर्नशिप क्या है, एजुकेशन कोर्स का एक पार्ट है, वो आप लोगों को याद रखना है। सो अप्रेंटिसशिप और इंटर्नशिप में थोड़ा फर्क है। अप्रेंटिसशिप में क्या है, उसका पढ़ाई खत्म हो चुका है, वो इनएक्सपीरियंस्ड है तो एक्सपीरियंस के लिए वो काम कर रहा है। और इंटर्नशिप में क्या है, उसका कोर्स चालू है और उस कोर्स के दौरान ही उसको क्या करना होता है, कहीं पे जॉब करना होता है, उसको सीखना होता है। तो ये एजुकेशनल कोर्स का एक पार्ट है। Then next one is special assignment. यहाँ पे क्या होता है कि एम्प्लॉयज को एक स्पेशल असाइनमेंट दिया जाता है, उस असाइनमेंट का पूरा प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कोऑर्डिनेटिंग, कंट्रोलिंग सब कुछ जो होता है वो एम्प्लॉय को हैंडल करना होता है। प्लस वहाँ पे जो भी प्रॉब्लम्स आएँगे वो प्रॉब्लम्स को भी उनको खुद को ही सॉल्व करना पड़ेगा। इससे क्या होता है, एम्प्लॉय सीखते हैं कि किस तरीके से प्लानिंग करना है, कैसे ऑर्गेनाइजिंग करना है, कंट्रोलिंग कैसे करना है, प्रॉब्लम्स को कैसे टैकल करना है, वो सब। जैसे कि सपोज हमारा एक कंस्ट्रक्शन का कंपनी है, किसी एक एम्प्लॉय को मुझे ट्रेन करना है जो हमारे यहाँ पे ऑलरेडी काम कर रहा है चार पांच साल से और उसको काम का थोड़ा बहुत नॉलेज है। अभी हमने क्या किया, उसको एक स्पेशल असाइनमेंट दे दिया कि पर्टिकुलर एरिया में पूरा बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन आपको ही देखना है, उसका प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कोऑर्डिनेटिंग, कंट्रोलिंग, जो भी प्रॉब्लम्स आएँगे वो उनको ही सॉल्व करने हैं। तो इससे क्या होगा, जब वो असाइनमेंट के ऊपर वो एम्प्लॉय काम करेगा तो उससे वो क्या करेगा, सीखेगा कि प्लानिंग कैसे कर सकते हैं, ऑर्गेनाइजिंग कैसे कर सकते हैं, किसी भी प्रॉब्लम को कैसे टैकल करना है। सो उससे भी उनको ट्रेनिंग मिलता है। और लास्ट वाला है वेस्टिबुल ट्रेनिंग। वेस्टिबुल का मतलब क्या होता है, हॉल। तो यहाँ पे एम्प्लॉय को क्या किया जाता है, एक हॉल पे लेके जाते हैं, वो हॉल के अंदर उनको इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, थ्योरेटिकल नॉलेज दिया जाता है और फिर बाद में वो एम्प्लॉय ऑफिस में जाके जो भी उन्होंने हॉल के अंदर सीखा है उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। सो यहाँ पे ऑफिस के बाजू में ही हॉल है और वहाँ पे एम्प्लॉय को थ्योरेटिकल नॉलेज, इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिए जाते हैं और फिर वो ऑफिस में जाके उसको इम्प्लीमेंट करता है, तो उसको वेस्टिबुल ट्रेनिंग बोलते हैं। सो आपको याद रखना है, वेस्टिबुल मतलब हॉल, तो हॉल के अंदर एम्प्लॉयज को यहाँ पे ट्रेन किया जाता है। सो ये अलग-अलग मैंने आपको on the job training method बताया, जहाँ पे काम के साथ-साथ एम्प्लॉय को क्या किया जा रहा है, ट्रेन किया जा रहा है। अभी कुछ off the job training methods होते हैं। ऑफ द जॉब मतलब जैसे मैंने आपको बोला कि एम्प्लॉय को जॉब से अलग लेके जाते हैं, बाहर लेके जाते हैं, वहाँ पे उनको काम सिखाते हैं और फिर बाद में उसको जॉब पे प्लेस किया जाता है।
नाउ सबसे पहला off the job training method है लेक्चर। Now lecture में क्या होता है, वर्बल प्रेजेंटेशंस होते हैं जहाँ पे एक इंस्ट्रक्टर होता है या जो ट्रेनर होता है वो क्या करता है, एम्प्लॉयज को लेक्चर्स देते हैं। और ये लेक्चर्स के थ्रू क्या होता है, एम्प्लॉय जो होते हैं वो काम के बारे में सीखते हैं। अभी ये लेक्चर जो होते हैं वो इंटरैक्टिव हो सकते हैं, जहाँ पे लेक्चरर जो है वो चीजों को ट्रेनीज को समझाते हैं और ट्रेनीज को अगर कुछ भी डाउट होगा तो वो लेक्चरर को पूछ सकते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिस वगैरह नहीं हो रही है because यहाँ पे लेक्चर हॉल में आपको सिखाया जा रहा है, फिर प्रैक्टिस के लिए शायद तक दूसरे जगह पे लेके जा सकते हैं। और मोस्टली लेक्चर्स में आपने देखा होगा कि वन वे कम्युनिकेशन होता है, वो जो लेक्चरर है या जो भी इंस्ट्रक्टर है वो बोलते हैं और काफी बार जो ट्रेनीज होते हैं वो कोई क्वेश्चन वगैरह नहीं पूछते और ये लेक्चर मेथड जो होता है काफी बार बोरिंग भी हो सकता है। दूसरा है सिमुलेशन। अभी सिमुलेशन ये वर्ड का मतलब समझ लो, सिमुलेशन का मतलब होता है आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट क्रिएट करना, मतलब एक नकली एनवायरनमेंट क्रिएट करना और उसके अंदर एम्प्लॉइज को ट्रेन करने का। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि जो लॉयर्स होते हैं तो लॉयर्स को अगर आपको ट्रेन करना है तो उनके लिए एक मूट कोर्ट होता है। अगर आप जहाँ पे भी एलएलबी कोर्सेज वगैरह करवाए जाते हो कॉलेज में देखोगे एक मूट कोर्ट होता है। मूट कोर्ट मतलब एक नकली कोर्ट बनाया जाता है जहाँ पे एक जज होते हैं, फिर बाद में एक पर्सन होता है जो कंप्लेनेंट होता है और एक होता है जिसके ऊपर वो कंप्लेंट किया गया है, और आपको एज अ लॉयर क्या करना होता है, वहाँ पे वो जो केस होता है उसको सॉल्व करना होता है। सो, आपके लिए उन्होंने क्या किया, एक आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट बनाया जहाँ पे कोर्ट के अंदर एक केस है जिसको आपको सॉल्व करना है। या दूसरा एग्जांपल हम लोग देखते हैं कि एक पायलट है, उसको हमको ट्रेन करना है, तो पायलट को डायरेक्टली हम लोग एरोप्लेन में नहीं बिठा सकते हैं। पहले उसको क्या करेंगे, आर्टिफिशियल एरोप्लेन देंगे, उसमें उसको ट्रेन करेंगे और फिर बाद में उसको एक्चुअल जो भी एरोप्लेन होगा उसके अंदर बिठाया जा सकता है। सो सिमुलेशन का मतलब क्या होता है, आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट क्रिएट करने का जो ओरिजिनल वर्क एनवायरनमेंट के जैसा होगा। मतलब ऐसा कोड बनाया जा रहा है जो ओरिजिनल कोड के जैसा होगा, या ऐसा प्लेन बनाया जा रहा है जो ओरिजिनल प्लेन के जैसा होगा, और उसके अंदर एम्प्लॉय को सिखाया जाता है और फिर एक्चुअल जो भी सिचुएशन वहाँ पे एम्प्लॉयज को बिठाया जाता है। अभी ये जो मेथड है इसके वजह से एम्प्लॉय को स्ट्रेस हैंडल करना, डिसीजन मेकिंग करना, प्रेशर को हैंडल करना, ये सब काफी ज्यादा ईजी हो जाता है। क्योंकि क्या होता है एक्चुअली में अगर सपोज उनको रियल एनवायरनमेंट में लेके जाएँगे तो शायद वो डर सकते हैं, स्ट्रेस आ सकता है। लेकिन अगर सपोज उन लोगों को आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट में सीखेंगे तो उतना ज्यादा स्ट्रेस नहीं आएगा, because वो अभी ट्रेंड हो रहे हैं, सीख रहे हैं। Next one is case study. Case study मतलब आपको पता है कि एक एक्चुअल सिचुएशन जो होता है या कुछ भी ऐसे इमेजिनरी सिचुएशन बनाई जाती है जो ट्रेनीज को दिया जाता है, जिनको ट्रेनिंग देना है, वो केस स्टडी को उनको पढ़ना होता है, उसका प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना होता है और उसके लिए उनको सॉल्यूशन देना होता है।
सो केस स्टडी मतलब क्या होता है, कोई भी एक केस दिया जाता है और वो केस के थ्रू एम्प्लॉयज क्या होते हैं, ट्रेन होते हैं। जैसे मैं आप लोगों को यहाँ पे एक एग्जांपल देता हूँ कि हिंदुस्तान पेंसिल, ये कंपनी के दो प्रोडक्ट्स है, अप्सरा पेंसिल और नटराज पेंसिल, ये आपको सबको पता है। सपोज उनको तीसरा पेंसिल अगर मार्केट में लाना है तो उसका नाम क्या होगा और उसका स्लोगन क्या होगा। तो मैंने क्या किया, आपको एक केस दिया है कि ये पर्टिकुलर कंपनी है, इनके ऑलरेडी दो प्रोडक्ट्स मार्केट में है, नटराज पेंसिल और अप्सरा पेंसिल। अभी तीसरी पेंसिल है तो उसका नाम आप कैसे रखोगे। तो ये आपको मैंने क्या किया, केस दिया, एक रियल लाइफ सिचुएशन बताई, आपको उसको एनालाइज करना है और उसका कंक्लूजन निकालना है। सो, उसको केस स्टडी बोला जाता है। तो ऐसे अलग-अलग केस स्टडीज आपसे करवाए जाते हैं जिससे आप क्या करते हो, काम को सीखते हो। रोल प्लेइंग, रोल प्लेइंग का मतलब क्या होता है, यहाँ पे जो भी ट्रेनी होते हैं, जिनको सिखाना है, ट्रेन करना है, उनको एक रोल दिया जाता है और रोल को उनको निभाना होता है। जैसे मैंने आपको ऊपर सिमुलेशन में बताया, उसी तरीके से यहाँ पे एक ड्रामा होता है और वो ड्रामा के थ्रू आपको सिखाया जाता है कि किस तरीके से काम करना है। जैसे एक सेल्समैन है, तो सेल्समैन को एक प्रोडक्ट बेचना है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक ड्रामा करेंगे, मतलब एक झूठा मूठा कस्टमर बनाएँगे और वो कस्टमर क्या कर रहा है, आर्ग्यू कर रहा है, और वो जो सेल्समैन है उसको क्या करना है, वो कस्टमर को कन्विंस करना है प्रोडक्ट को परचेज करने के लिए। तो वो पर्टिकुलर जो ट्रेनी है उसको यहाँ पे रोल प्ले करने के लिए बोला है और उसके थ्रू उनको ट्रेन किया जाता है। तो कस्टमर अगर आर्ग्यू कर रहा है तो कैसे उनको हैंडल करना है, कैसे उनको कन्विंस करना है, वो सब यहाँ पे रोल प्ले के थ्रू उनको सिखाया जाता है। Next one is sensitivity training. अभी मोस्टली ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है कि कोई भी काम अगर परफॉर्म करना है तो ग्रुप में परफॉर्म किया जाता है, और काफी बार काम करते समय क्या होता है, स्ट्रेस होता है, टेंशन होता है, जिसके वजह से कुछ एम्प्लॉइज अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे एम्प्लॉइज को सिखाया जाता है कि किस तरीके से हम लोग दूसरों के प्रति सेंसिटिव हो सकते हैं। मतलब कि अगर सपोज किसी से कोई गलती होती है या किसी का कोई प्रॉब्लम है तो उसको हमको समझना है, इसको सेंसिटिविटी ट्रेनिंग बोला जाता है। जैसे कि सपोज आप लोग ग्रुप में काम कर रहे हो, ग्रुप में एक आध एम्प्लॉय को किसी दिन कोई प्रॉब्लम हो गया जिसकी वजह से वो परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो हमको यहाँ पे क्या करना है, उसकी प्रॉब्लम को समझना है, अंडरस्टैंड करना है, हमको अपने आप को उसके जगह पे रख के देखना है। सो यही सब यहाँ पे सेंसिटिविटी ट्रेनिंग में पढ़ाया जाता है कि हम लोग को दूसरों के प्रॉब्लम को क्या करना है, समझना है। और ये जो सेंसिटिविटी ट्रेनिंग है इसके वजह से एम्प्लॉय ज्यादा ओपननेस हो जाते हैं, टॉलरेंट हो जाते हैं, मतलब दूसरों की भावना को हम लोग समझते हैं, उनके प्रॉब्लम को हम लोग टॉलरेट करते हैं। तो सेंसिटिविटी ट्रेनिंग काफी जरूरी होता है, स्पेशली जब आप लोग कस्टमर्स के साथ डील करते हो, because customers क्या होते हैं कि थोड़ा भी प्रोडक्ट में अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो वो आपके साथ आर्ग्यूमेंट करते हैं। तो हमको क्या करना है, कस्टमर्स को सेंसिटिविटी से हैंडल करना है, मतलब उनका प्रॉब्लम है इसके वजह से वो झगड़ा कर रहे हैं, हमको बहुत ही पोलाइटली कस्टमर के साथ डील करना है। ये सेंसिटिविटी ट्रेनिंग में पढ़ाया जाता है। जैसे आप लोग देखते हो कि कॉल सेंटर्स होता है, तो काफी बार कॉल सेंटर्स में कस्टमर जब कॉल करते हैं तो वो आर्ग्यूमेंट करते हैं, लेकिन आपने देखा होगा कॉल सेंटर के जो एम्प्लॉयज होते हैं वो शांति से एम्प्लॉय से बात करते हैं, because उनको सेंसिटिविटी ट्रेनिंग दिया जाता है।
उनको सिखाया जाता है कि कस्टमर जो है स्ट्रेस में है, टेंशन में है और उसके वजह से वो ऐसा बिहेव कर रहे हैं, तो हमको हमारा टेम्पर बिल्कुल भी लूज नहीं करना है और हमको उनके साथ पोलाइटली बात करनी है। सो सेंसिटिविटी ट्रेनिंग का मतलब क्या होता है, दूसरे की फीलिंग को समझने की एक ट्रेनिंग जो होती है वो यहाँ पे एम्प्लॉयज को दिया जाता है ताकि हम लोग एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन में काम कर पाए। मैनेजमेंट गेम्स, मैनेजमेंट गेम्स में अलग-अलग प्रेजेंटेशंस, एक्सरसाइजेस, साइकोलॉजिकल टेस्ट वगैरह जो होते हैं वो एम्प्लॉयज के साथ कंडक्ट किए जाते हैं और उसके थ्रू यहाँ पे एम्प्लॉय को ट्रेन किया जाता है। जैसे कि एक एम्प्लॉय है उसको पीपीटी प्रेजेंटेशन करने के लिए बोल दिया, या फिर कोई ऐसा गेम खिलवाया जो मैनेजमेंट के रिलेटेड हो जिससे एम्प्लॉय को हम लोग किसी काम के बारे में समझा सकते हैं। तो मैनेजमेंट गेम जो होते हैं इसके थ्रू भी यहाँ पे एम्प्लॉयज को ट्रेन किया जा सकता है। नेक्स्ट वन इज कमिटी. अभी कमिटी के बारे में एक चीज याद रखना, कभी भी कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कमिटी फॉर्म की जाती है और वो कमिटी क्या करती है, वो प्रॉब्लम को एनालाइज करके उसके ऊपर सॉल्यूशन फाइंड आउट करती है। सो यहाँ पे क्या होगा कि कुछ एम्प्लॉइज जो है जिनको सिखाना है, हम लोग को ट्रेन करना है, उनको क्या किया जाता है, कमिटी में प्लेस किया जाता है। सो कमिटी में कुछ एक्सपर्ट लोग होते हैं, उनके साथ ये लोग काम करके क्या होते हैं, ट्रेन हो जाते हैं। सो ये भी एक ट्रेनिंग का मेथड है। Then next one is reading. Reading में आपको क्या लिखना है कि काफी सारे अच्छे बुक्स आजकल अवेलेबल है, बुक्स को पढ़ के काफी सारी इंफॉर्मेशन जो है वो एम्प्लॉयज को मिल सकती है और उसके थ्रू भी यहाँ पे वो ट्रेन हो सकते हैं। Then conferences. कॉन्फ्रेंस मतलब क्या होता है कि यहाँ पे काफी सारे लोग आते हैं और एक एक्सपर्ट पर्सन होता है, वो एक्सपर्ट पर्सन क्या करता है, अपना ओपिनियन देता है और लोगों के जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं वो सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। सो कॉन्फ्रेंस अगर अटेंड करेंगे तो वहाँ पे हम लोगों को बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल सकती है और उसके थ्रू भी हम लोग ट्रेन हो सकते हैं। और लास्ट वाला off the job training method है इन बास्केट या इन ट्रे टेक्निक। नाम से ही देखो यहाँ पे इन बास्केट या इन ट्रे, मतलब यहाँ पे क्या किया जाता है, बास्केट के अंदर और ट्रे के अंदर कुछ पेजेस होते हैं, हर एक पेज के ऊपर एक प्रॉब्लम लिखा रहता है और एम्प्लॉय को प्रॉब्लम को सॉल्व करना होता है या उसके लिए सॉल्यूशन देना होता है। तो सिंपल यहाँ पे मीनिंग है कि बास्केट या ट्रे के अंदर पेपर्स होते हैं, उसके ऊपर प्रॉब्लम होता है और एम्प्लॉय को प्रॉब्लम को सॉल्व करना होता है। लेकिन आजकल क्या हो चुका है कि इंटरनेट काफी ज्यादा पॉपुलर होते जा रहा है, लोगों के पास कंप्यूटर्स भी अवेलेबल है और इसके वजह से ये प्रॉब्लम जो है वो फिजिकल पेपर के थ्रू एम्प्लॉय को नहीं दिया जाता है। मतलब पेपर सिस्टम अभी फॉलो नहीं किया जाता है। अभी डायरेक्ट क्या करते हैं, जो भी प्रॉब्लम है वो ईमेल के थ्रू एम्प्लॉय को भेजा जाता है और एम्प्लॉय को क्या करना है, ईमेल के थ्रू ही उसका सॉल्यूशन देना है। सो उसको इन बास्केट या इन ट्रे टेक्निक बोला जाता है। सो इस तरीके से मैंने आप लोगों को ट्रेनिंग के कुछ on the job training method बताए और कुछ off the job training method बताए। प्लीज अंडरस्टैंड कि ये जो Methods है इसके ऊपर आपको कोई भी ऑब्जेक्टिव आ सकता है और काफी बार यहाँ पे क्या किया जाता है, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन भी पूछा जाता है। सो आप लोगों को ये क्वेश्चन जो है इस तरीके से पढ़ना है। आप लोग क्या कर सकते हो, अगर आपको सिर्फ ट्रेनिंग के Methods पूछे हैं तो आप लोग ऑन द जॉब के चार मेथड लिख सकते हो, ऑफ द जॉब के चार Methods लिख सकते हो।
एक बार सारे Methods को प्रॉपरली सुन लेना ताकि अगर ऑब्जेक्टिव में कुछ भी आएगा तो आप लोग उसको आंसर कर पाते हैं। So thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.